वेलकम प्रेंट्स तुदनीकामरा.com चैनल और तोड़ी आपके पास यह सारे कैमरा है यह आपके पास 80D कैमरा है या 90D आप खरीदने के प्लान कर रहे हो तो इन सारी APAC DSLRS के लिए कौन से बेस्ट वेडिंग लेंसे होंगे आपके लिए वो मैं आपको आज जरूर बताऊंगा हाला कि आगर बढ़ने से पहले में जरूर बता दू कि अगर आप बेस्ट वेडिंग फोटोग्राफी कैमरा लेने की सोच रहे हो तो मैंने एक वीडियो औरेडी मन सबसे बीडियो में अगर आपके बास पंद्रे सोटी है तो यहां पर सबसे बीगिनिंग में अगर आपके बास पंद्रे सोटी है अगर आपके पास 200D सीरीज का कैमरा या 800-850D या 7070-80D इन सारी रेंज का कोई भी APS-C कैनन का DSLR है तो यहां पर सबसे बेस्ट लेंस रहेगी सिग्मा की 17-50 F2.8 यह लेंस लगबग आपकी 29,000-28,000 के उसी रेंज में मिल जाती है टैमराउन की भी लेंस आती है इसकी जो सार्पनेस है इसकी जो डिटेलिंग है इसकी जो आप्पुट है मुझे बहुत ज्यादा पसंद आती है इसकी कोई उतनी ड्रॉबबैक नहीं है और कैनन के भी 17-50 mm की लेंस आती है और अगर आपको पॉट्रेट सूट करने है तो आपको सब्सक्राइब करने है तो आपको सब्सक्राइब करती है क्योंकि आपको पता है 1.6 x crop factor के चक्कर रहता है अपीस-CDS-LS में 50 mm lens act as 80 mm lens in your APS-CDS-LR camera क्योंकि यह जो 50 mm के लिए से फुल-फ्रेम camera लेते हो तो अगर आप इन फ्यूचर अगर कोई फुल-फ्रेम camera लेते हो तो इस विल वर्क विदाविट विदाविग एनी इस्योज़ आप यूच्छ विदा नें लिए थाइन लिए और फिल अप्रेम स्सॉज़ अगर के लिए इस्टों रूप्तीम लिए जो अंपर आपके पास और्रीड नीप्रेट बच्छ तो invest a new 50 mm lens then get the 50 mm HDM lens it will do AF faster और काफी silent AF करेगी यह lens तो 99% यह दो lenses आपकी wedding photography needs को solve कर देंगी और हम थोड़ा से range बढ़ाते हैं अगर आपको थोड़ी और range चाहिए तो Canon की latest 18-135 mm की जो nano USM lens है आप उसमें invest कर सकते हो क्योंकि अगर मालो आपको range जादा चाहिए if you need to suit your subjects from a distance then you can invest in a Canon 18-135 mm nano USM जो latest Canon की lens है उसमें आप invest करो तो बहुत ही अच्छी lens है अब आ जाती यह range की बार तो जैसे मैंने का 18-135 mm काफी अच्छी range देती है फिर आपको ultra wide angle shots लेने काफी creative photography करनी है आपको pandal के shot लेने और whatever then you can also buy the 10-18 mm ishtm lens अब यह ishtm lens क्योंकि STM है तो optimized DPF system के लिए ishtm तो अगर आप gimbal के through भी suit कर रहे हो या handheld भी कुछ एक shorts निकाल रहे हो तो अगर आम रेंज की बात कर ले देने यू कन भाइब देने यू कन भाइब 10-18 mm lens also if you have budget then you can get this lens too in your bag other than that you can also get the 18-135 mm lens but the basic kit remains the basic it's the 17-50 f2.8 from sigma and 50 mm f1.8 these are the two basic lenses बाकी हम range बढ़ानी की बात कर रहे हैं आपकी तो अगर आपको भस budget है तो then you can increase the range of the lens आप हम थोड़ी से pro level पे और बढ़ते हैं range तो बढ़ गई आप हम थोड़ी आगे जाते हैं कि माल लो waiting चल रही है हमें बहुत ही अच्छे एकदम cinematic portraits लेने हैं कुछ एक specific suits करने हैं तो sigma की 18-135 mm की f1.8 lens आपको बहुत help कर सकती है तो माल लीजे अगर आप sigma 18-135 mm के साथ 1.8 के साथ अगर आप suit कर रहे हो तो बहुत ही अच्छी output यह देगी बहुत ही जादा isolate कर देगी आपकी subject को तो माल लीजे अगर आप rituals को suit कर रहे हैं तो आप अपने subject को बहुत ही अच्छी तरीक साइशलेट कर सकते हैं environment से if you need that अगर आपको चाहिए आपको requirement है तब आप isolate कर सकते हैं with the help of f1.8 aperture so having 18-35 mm lens will enhance your capability आपकी capability को बहुत ही enhance कर देगी तो हम यह सारी range की बात कर रहे हैं अभी इस वक्त की अगर आपके पास budget और है if you want to invest more on lenses then you can get the 10-18 mm ishtm lens then you can get 18-135 mm lens also you can have the sigma 18-35 mm f1.8 lens this will increase your range यह काफी ज्यादा आपकी range को increase कर देगी आप अपने subject को isolate करने चाहते environments in the 18-35 mm is the great lens to have with you but at the end I am saying to you that the basic two most important lens for wedding photographer with the camera 1500D और आपके पास कोई कानन का IPSC DSLR camera या hand DSLR camera तो मैं यही recommend करूंगा आभी फिलहाल के लिए कि 70-70mm f2.8 जरूर ले हूँ और प्लस आप अपने 50-70mm f1.8 lens को भी साथ रखो यह तो बहुत ही highly important lens जिससे आप entire suit को एक नया आयाम दे सकते हैं यह विल गिए यह विल गिवा न्यू दामेंशन तो यह सुट जरू ट्राइकर करके देखना इस तो लेंसे आपको बहुत ही जादा आपके तो यह जो सकता है यह आपको झाल झाल